आज दो जून को बहुत बड़ी सफलता जियार्पी इकाई भोपाल के हाथ लगी है महज बारा घंटों के अंदर एक अंधे कतल का खुलासा और आरोपिक विरफ्तार किया गया है घटना इस प्रकार है कल एक तारीक को कंट्रोल रूम में सूचना मिली थी लगभख रातरी 9 बजे कि नर्मदा एक्सप्रेस में कोई उती भेहोश है ततकाल ही जियार्पी आर्पी एफ और रेलवे के स्टाफ ने ट्रेन को अटेंड किया और वरिष्ट अदिकारी सब वहाँ पहुँचे एस पी जिलावल सी होर शेशिन चोहान सहब भी वहाँ पहुँचे और जियार्पी का स्टाफ भी पहुँचा वहाँ पर जब देखा गया तो नर्मदा एक्सपरेस के D3 कोच में एक लगभग 22-23 वर्षी उती चेत हवस्ता में पड़ी हुई है और साथ ही पास में एक चाकू भी मिला जब देखा गया तो गले में एक गंभीर निशान था संभवता उससे चाकू से मार करके उसके हत्या की गई यह समझ में आया वहां के स्टाफ, रेलवे के टीटी, गार्ड, आदी सबसे पूछताच और जंता से जब पूछताच की तो युवती के बारे में पता चला कि वह मुसकान, हाडा, लगभग 22-23 वर्षी उती इंदोर की रहने माली है जब उसके परिवार का पता किया, तो पता चला कि वह इंदोर से भोपाल की आत्रा कर रही थी, अपने सहली से मिलने जा रही थी परिवार ने यह भी बताया कि उनको जब सिहोर पहुँचने वाली थी तब जब बात हो रही थी उपती से तो परिवार को बताया कि सागर सोनी करके एक व्यक्ति है जो ट्रेन में ही है और संभवत उससे वह डरी हुई है यह जैसे ही ट्रेन को सूचना जी आरपी पुलिस और कंट्रोल को सूचना मिली डायलनेट के माध्यम से ततकाल ही ट्रेन स्टेशन पे आ चुकी थी और चंद मिनिटों पहले ही यह घटना कारित हो चुकी थी जैसे ही वरिष्ट अधिकारियों को जानकारी दी तो हमारे विशेश पुलिस महाने देशक रेल श्री सुधीर साही सर और पुलिस महाने रिक्षक रेल श्री महें सिकरवार सर द्वारा बड़े गंभीरता से इस मामले को लिया गया और बड़े अच्छे बिंदू घटना को गंभीरता से निराकरण किया गया जब परिवार से इसी सूचना मिली थी और सागर सोनी नामक व्यक्ति पर उन्हें संदेह किया था तब सभी टीमों द्वारा इस व्यक्ति को पकड़ने के प्रयाज शुरू किये गए और देख कोशिश की गई कि व्यक्ति कौन है यहां पर इन्दोर पुलिस की भे हमें मदद मिली जीयार पी अनुकी ग्राउंड पर टीम काम कर रही थी भोपाल में पुरी जीयार पी की टीम सीहौर में जिलाबल सीहौर की टीम लगा था रात भर आरोपी के पहचान वाले दोस्तियारों से पूछताश करती रही और एका में भी खुन लगा था जिससे वहां इस पश्ट हो गया कि आरोपी उक्त कर घटना करके भागा है आरोपी द्वारा पूछताच पर भी बताया गया कि मुस्कान हाडा से वह प्रेम करता था और लगभग पांच्छे वर्ष पूर उसकी पहचान इंदौर में हुई थी मुस्क सम्मान में भोबाल रहने लगा था और यहीं इस तरह का काम करता था एक तारीक को कल जब सागर सोनी को पता चला कि अपनी सहली से मिलने मुस्कान हाडा आ रही है तो वह पहले से ही दारू अरू पिये था और उसने चाकू भी लिये था क्योंकि जो प्रेम सागर सोनी करता उसको वैसा बड़ा बुरा लगता था कि मुरती का द्वारा उससे इतना सम्मान नहीं दिया जा रहा है तो वो काफी घुसे में था जब कल उसने पहले से ही मन बना लिया था तो वह शुजालपुर के स्टेशन पर पहुँचा और वहां पर वह ट्रेन अर्मदा एक्सप्र पहला इरिया होता है वहां पर उसने बुलाया और एक आएक वहां पर चिलाने के आवाज आई और कोई आरोपी भागता हुआ जनता को गेट खोलके कुदा ऐसा हैसा हुआ इतने में यूती थी वो वहां गिर पड़ी और उसको ब्लीडी हुई और वहां पर ही दम उसने तो और मैं सभी को धन्यवाद भी देना चाहता हूं बधाई भी देना चाहता हूं जिन्नोंने इतनी गंभीर मडर की संसनी खेज अपरात का खुलासा किया उसमें पूरी मदद की इसमें जिलाबल सिहोर साफ का विशेश धन्यवाद दूँगा साथ ही हमारे जी रपी के स्टा विभाग का हमें बहुत सब सहयोग मिला, SRP इन दौर रेली काई का सहयोग मिला, चिलाबल रेल का सहयोग मिला, उनकी सबकी प्रेशने निकारवाई रही, उन सभी को धन्यवाद, जो सभी ने बहुत अच्छा काम किया है, यहां CSP, सिहोर और धाना परभारी सिहोर दोनों क भी सहयोग मिला, सभी को इसमें अच्छा इनाम से पुरस्क्रत किया जाएगा.